अध्याय ग्यारा एन से उत्तम बलिदान परमेश्वर के लिए चड़ाया और उसी के द्वारा उसके धर्मी होने की गवाई भी दी गई क्यूंकि परमेश्वर ने उसकी भेंटों के विशे में गवाई दी और उसी के द्वारा वो मरने पर भी अब तक बाते करता है विश्वास ही से हनोग उठा लिया गया कि मृत्यू को ना देखे और उसका पता नहीं मिला क्यूंकि परमेश्वर ने उसे उठा लिया था उसके उठाय जाने से पहले उसकी ये गवाई दी गई थी कि उसने परमेश्वर को प्रसन किया है विश्वास बिना उसे प्रसंद करना अन होना है क्योंकि परमेश्वर के पास आने वाले को विश्वास करना चाहिए कि वो है और अपने खोजने वालों को प्रतिफल देता है विश्वास ही से नू ने उन बातों के विशे में जो उस समय दिखाई ना पड़ती थी चितौनी पाकर भक्ती के साथ अपने घराने के बचाव के लिए जहास बनाया और उसके द्वारा उसने संसार को दोशी ठेराया और उस घर्म का वारिस हुआ जो विश्वास से होता है विश्वास ही से इब्राहिम जब बुलाया गया तो आग्या मानकर ऐसी जगा निकल गया जिसे मिरास में लेने वाला था और ये ना जानता था कि मैं किधर जाता हूँ तो भी निकल गया विश्वास ही से उसने प्रतिग्या की हुए देश में जैसा पराय देश में परदेशी रहकर इजहाग और याकूब समेथ जो उसके साथ उसी प्रतिग्या के वारिस थे तंबूओं में वास किया क्योंकि वो उस स्थिर नेवाले नगर की बार्ज होता था जिसका रचने वाला और बनाने वाला परमेशुर है विश्वास से सारा ने आप बुड़ी होने पर भी गर्वधारन करने की सामड पाई क्योंकि उसने प्रतिग्या करने वाले को सच्चा जाना था इस कारण एक ही जन से जो मरा हुआ सा था आकाश के थारों और समुंदर के तीर के बालू की नाई अंगिनित वंज उत्पन हुआ ये सब विश्वास ही की दशा में मरे और उन्होंने प्रतिग्या की हुई वस्तुएं नहीं पाई पर उन्हें दूर से देखकर आननित हुए और मान लिया कि हम प्रतिग्या पर देशी और बहारी हैं जो ऐसी ऐसी बाते कहते हैं वे प्रकट करते हैं कि सौदेश की खोज में है जिस देश से वे निकल आये थे यदि उसकी सुधी करते तो उन्हें लोट जाने का अफसर था पर वे एक उत्तम अर्थात सुर्गी देश के अभिलाशी हैं इसलिए परमेशर उनका परमेशर कहलाने में उनसे नहीं लजाता सो उसने उनके लिए एक नगर तयार किया है विश्वास ही से इब्राइम ने पर्खे जाने के समय इस्थाक को बलिदान चड़ाया जिसने परतिग्याओं को सच माना था और जिससे ये कहा गया था कि इस्थाक से तेरा वर्श कहलाएगा और वो अपने एकलोते को चड़ाने लगा उसने विचार किया कि परमेशर सामर्थी है कि मरे हुए में से जिलाए सो उनी में से द्रस्थान्त की रिती पर वो से फिर मिला विश्वास ही से इस्थाक ने याकूब और एसाव को आने वाली बातों के विशे में आशी दी विश्वास ही से याकूब ने मरते समय यूसुफ के दोनों पुत्रों में से प्रतेक को आशी दी और अपनी लाठी के सिरे पर सहारा लेकर दनवट किया विश्वास ही से यूसुफ ने जब वो मरने पर था तो इसराइल की संतान के निकल जाने की चर्चा की और अपनी हड्यों के विशे में आग्या दी विश्वास ही से मूसा के माता पिता ने उसको उत्पन होने के बाद तीन महिने तक छिपा रखा क्योंकि उन्होंने देखा कि बालक सुंदर है और वे राजा की आग्या से ना डरे विश्वास ही से मूसा ने स्याना होकर फिरौन की बेटी का पुत्र कहलाने से इनकार किया इसलिए कि उसे पाप में थोड़े दिन के सुक भोगने से परमेश्वर के लोगों के साथ दुख भोगना और उत्तम लगा और मसी के कारण निंदित होने को मिसर के भंडार से बड़ा धन समझा क्योंकि उसकी आँखे फल पानी की ओर लगी थी विश्वास ही से राजा के क्रोट से ना डर कर उसने मिसर को छोड़ दिया क्योंकि वो अंदेखे को मानो देखता हुआ द्रड रहा विश्वास ही से उसने फसे और लहु छिड़कने की विधी मानी कि बहलोटों का नाश करने वाला इसराइलियों पर हाथ ना डाले विश्वास ही से वे लाल समुंदर के पार ऐसे उतर गए जैसे सू की भूमी परसे और जब मिस्रियों ने वैसा ही करना चाहा तो सब डू मरे विश्वास ही से यरियों की शहर बना जब साथ दिन तक उसका चकर लगा चुके तो गेर पड़ी विश्वास ही से रहा वैश्या आग्या ना मानने वालों के साथ नाश ना हुई इसलिए कि उसने भेदियों को कुशल से रखा था अब और क्या कहूं क्यूंकि समय नहीं रहा कि गिदौन का पाराक और समसून का इफ्थी का दावट और शामुयल का और भविश्टुक्ताओं का वर्णन करूं इन्होंने विश्वासी के द्वारा राच्जे जीते धरम के काम किये प्रतिग्या की हुई वस्तुए प्राप की सेहू के मूँ बंद किये आग की जुआला को ठंडा किया तलवार की धार से पच निकले निर्बलता में बलवंत हुए लडाई में वीर निकले विदेश्यों की फोजों को मार भगाया इस्त्रियों ने अपने मरे हुँओं को फिर जीवते पाया कितने तो मार खाते खाते मर गए और छुटकारा ना चाहा इसलिए कि उत्तम पुनरुथान के भागी हो कई एक ठटों में उड़ाए जाने और कोड़े खाने वरन बादे जाने और कैद में पढ़ने के द्वारा परके गए कई पत्राओं किये गए आरे से चीरे गए उनकी परिक्षा की गई तलवार से मारे गए विकंगाली में और कलेश में और दुख भोगते हुए भेणों और पक्रियों की खाले ओडे हुए इधर उधर मारे मारे फिरे और जंगलों और पहाडों और गोफाओं में और प्रति के दरारों में भटकते फिरे संसार उनके योगे ना था विश्वास ही के दौरा इन सब के विशे में अच्छी गवाई दी गई तो भी उन्हें प्रतिग्या की हुई वस्तू ना मिली क्योंकि परमेश्वर ने हमारे लिए पहले से एक उत्तम बार ठहराई कि वे हमारे बिना सिदता को ना पहुँचे